Darwaza खोलने के लिए thank you. What, मेरा प्रोजेक्ट भी कंप्लीट हो गया, चलो जिसने भी किया thank you. दोस्तों ये हर बात पे thank you, thank you so much, यही सारे घिसे पिटे वर्ड्स रिपीट करना बहुत बोरिंग हो गया है। आज सीखो मेरे साथ thank you कहने के डिफरेंट तरीके अलग अलग सिचुएशंस में। Let's go. सबसे पहला, अगर आपके लिए कोई दरवाजा खोल देता है तो आप कहोगे thank you for your kindness, जैसा कि आपने मेरे एग्जाम्पल में देखा होगा। दूसरा, रिसीविंग अ कॉम्प्लीमेंट। जब भी कोई हमारी तारीफ करता है तो उसे हम thank you किस तरह से कह सकते हैं? Thank you कहने के लिए हम यूज करेंगे ये phrase, thanks for your kind words, तुम्हारी बातों के लिए, तुम्हारे शब्दों के लिए thank you. अगला phrase, after receiving a gift. अगर आपको कोई गिफ्ट देता है तो उस गिफ्ट को लेने के बाद आप किस तरह से thank you बोलोगे? आप कहोगे thank you for your thoughtful gift, आपने इतना सोच समझकर मेरे लिए तोहफा दिया, मुझे तोहफा दिया, उसके लिए thank you. अगला, अगर आपके वर्क प्लेस पे आपकी कोई मदद करता है तो आप प्रोफेशनली thank you कैसे कहोगे? आप कहोगे I appreciate your assistance. Assistance का मतलब होता है हेल्प करना, so I appreciate your assistance, आपकी मदद के लिए शुक्रिया। अगला, when someone offers you a seat, मान लो आप कहीं जाते हो और कोई आपको बैठने के लिए अपनी सीट दे देता है तो आप thank you कैसे कहोगे? आप यूज करोगे इस फ्रेज का, thanks for your gesture, आपके इस इशारे के लिए thank you. Next, receiving help in a difficult situation. मान लो सिचुएशन बहुत डिफिकल्ट है, आप उसे हैंडल नहीं कर पा रहे हो, उस टाइम पे अगर आपकी कोई मदद करता है तो आप इस फ्रेज का यूज कर सकते हो, I am grateful for your support, आपके सपोर्ट के लिए, आपके सहायता के लिए मैं बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूँ। Next, when someone gives you a ride, मान लो आप कहीं घर जा रहे हो और वहां पे आपको कोई हेल्प कर देता है कि चलो मेरे साथ बाइक पे मैं आपको छोड़ दूं या मैं आपको कार से छोड़ देता हूं, मैं आपको ड्रॉप कर देता हूं, तो उसे thank you कहने के लिए आप इस फ्रेज का यूज कर सकते हो, thanks for the lift, lift देने के लिए शुक्रिया। Next, when someone lends you the belongings. Belongings का मतलब होता है अपना कोई सामान, कोई यूज की चीज। मान लो आपको कोई अपने यूज की चीज थोड़ी देर के लिए दे देता है, उधार दे देता है, तो उसके लिए आप इस सेंटेंस का यूज करोगे, I appreciate your loan, आपके उधार के लिए शुक्रिया। Next, receiving help in understanding something. मान लो आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है और वहां पे आपकी कोई मदद करता है तो उसके लिए आप इस फ्रेज का यूज करोगे, many thanks for your guidance, आपकी गाइडेंस के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट, मान लो आप किसी से मिलने जाते हो और उनके साथ आपकी बहुत अच्छी कॉन्वर्सेशन होती है, उस कॉन्वर्सेशन खत्म होने के बाद आप कौन से फ्रेज का यूज करोगे, आप उसे कैसे शुक्रिया कहोगे? आप कहोगे it was pleasure talking to you, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। नेक्स्ट, बारी आती है ट्रीट की। मान लो आपको कोई आपका फ्रेंड या कोलीग पार्टी देता है, ट्रीट देता है, उस ट्रीट के बाद आप किस तरह से thank you कह सकते हो? Thank you कहने के लिए आप यूज करोगे इस फ्रेज का, that was a delicious treat, thank you. ये ट्रीट, ये पार्टी बहुत ही डिलिशियस थी, बहुत ही स्वादिष्ट थी, thank you. Next, after receiving a recommendation from someone, मान लो आपको कोई किसी चीज के लिए सुझाव देता है, सुझाव देने के बाद आप किस तरह से thank you कह सकते हो? आप यूज करोगे इस फ्रेज का, thanks for your recommendation, आपके सुझाव के लिए thank you, शुक्रिया।
नेक्स्ट, मान लो आप रास्ते में जा रहे हो और आपको रास्ता नहीं पता, वहां पे आपकी कोई हेल्प करता है डायरेक्शंस बताने में, यानी कि रास्ता दिखाने में, वहां पे आप इस फ्रेज का यूज कर सकते हो, again thank you for your guidance, because वो आपको गाइड कर रहा है, दिशा दिखा रहा है। So thank you for your guidance. Next, when someone gives you feedback, मान लो आपके काम के लिए आपको सामने वाला एक फीडबैक देता है, आपका काम कैसा था कैसा नहीं था, तो उसके लिए आप इस सेंटेंस का यूज करोगे, thank you for your input, आपके सुझाव के लिए, आपके फीडबैक के लिए शुक्रिया। इनपुट के जगह आप फीडबैक का भी यूज कर सकते हो, thank you for your feedback. Next, after someone introduces you to someone else, मान लो आपको कोई किसी और से मिलवाता है, सो मिलने के बाद आप किस तरह से thank you कहोगे? आप यूज करोगे इस फ्रेज का, thanks for the introduction, introduction देने के लिए शुक्रिया। Next, when someone helps you fix something, मान लो किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, फिक्स करने में आपकी कोई मदद कर देता है, उस टाइम पर thank you कहने का सबसे बेस्ट तरीका है ये, I am grateful for your help in fixing this, आपके सहायता के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Next, after someone lends you their time for a conversation, मान लो कोई पर्सन बहुत बिजी है और उसका टाइम आपको नहीं मिल रहा है, आप चाहते हो उससे बात करना, और उस बिजी स्केड्यूल से वो थोड़ा सा टाइम आपके लिए निकाल लेता है, उस टाइम पर आप किस तरह से thank you कहोगे? आप यूज करोगे ये phrase, thank you for taking the time to chat, अपना टाइम निकालकर मुझसे बात करने के लिए शुक्रिया।
दोस्तों, अगर आप बिल्कुल मज़ेदार तरीके से इंग्लिश सीखना चाहते हो तो आप हमारा full spoken English course join कर सकते हो। एक्सपर्ट मेंटोर्स की गाइडेंस में लाइव सेशन के थ्रू इंग्लिश सीख सकते हो। इसके बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए फॉर्म को फिल करो या दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करो।
Next, when someone goes out of their way to help you, कोई ज़रूरत से ज़्यादा आपकी मदद कर देता है, अपने लिमिट से बाहर जाकर आपकी मदद कर देता है, उनको आप thank you किस तरह से कहोगे? यूज करो इस फ्रेज का, I am deeply thankful for your extraordinary help, मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ तुम्हारे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी यानी कि बहुत ही अच्छे हेल्प के लिए। Next, when someone supports you emotionally, मान लो आपको इमोशनल सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और वहाँ पे आपकी कोई हेल्प करता है, सो thank you कहने का ये सबसे बेस्ट तरीका है, thank you for your emotional support, अपना इमोशनल सपोर्ट सहारा देने के लिए thank you. नेक्स्ट, मान लो आपने कोई गड़बड़ कर दी है और उस गड़बड़ को कवर अप करने में कोई आपकी हेल्प करता है, ये जनरली होता है वर्क प्लेस पे, तो वहां पर आप thank you किस तरह से कह सकते हो? आप यूज करोगे इस फ्रेज का, I am grateful for your assistance in resolving this issue, इस इशू को, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं तुम्हारा आभारी हूँ। Next, when someone is patient with you, मान लो आपके साथ कोई एक ऐसा इंसान है जो बहुत ही पेशेंस से आपको सुनता है, बहुत ही धैर्य से आपके साथ रहता है, वहां पर thank you कहने के लिए आप इस फ्रेज का यूज कर सकते हो, thank you for your patience, तुम्हारे धैर्य के लिए, पेशेंस के लिए thank you. Next, when someone encourages you, जब आपको कोई प्रोत्साहन देता है, बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है, वहां पर इस फ्रेज का यूज करो, thank you for your encouragement, प्रोत्साहन देने के लिए, मोटिवेट करने के लिए thank you. एनकरेजमेंट की जगह आप मोटिवेशन का भी यूज कर सकते हो। Next, when someone shows understanding towards you, जब कोई आपको बहुत ज्यादा समझता है, उस टाइम पर thank you कैसे कहोगे? यूज करो इस फ्रेज का, Thank you for your understanding and empathy, आपकी समझ और सहानुभूति के लिए आपका धन्यवाद। Next, after someone forgives you for your mistake, मान लो आपने कोई गलती की है और उसे कोई माफ कर देता है, इस टाइम पर thank you कैसे कहोगे? यूज करो इस फ्रेज का, I am grateful for your forgiveness, आपकी क्षमा के लिए, आपकी माफी के लिए thank you. Next, when someone supports your decision, जब आपके फैसले को कोई सपोर्ट करता है, उसके लिए यूज करो इस फ्रेज का, thank you for supporting my decision, मेरे फैसले को सपोर्ट करने के लिए शुक्रिया। Next, after someone shows faith in you, जब आप पे कोई भरोसा करता है, उसके लिए यूज करो इस फ्रेज का, thank you for believing in me, मुझ पर भरोसा करने के लिए, विश्वास करने के लिए thank you. Next, after someone helps you with your studies, जब आपकी पढ़ाई में कोई मदद करता है, उसमें thank you कहने के लिए इस फ्रेज का यूज करो, thank you for helping me with my studies, पढ़ाई में मेरी हेल्प करने के लिए thank you. Next, when someone helps you improve yourself, जब आपको बेहतर बनाने में कोई आपकी हेल्प करता है, उसके लिए इस फ्रेज का यूज करो, your assistance has helped me become a better person, तुम्हारी असिस्टेंस, तुम्हारे हेल्प ने मुझे एक बेहतर इंसान बनने में मदद की। Next, after someone helps you financially, जब पैसे रुपए के मामले में आपकी कोई मदद करता है, यूज करो इस फ्रेज का, thank you for your financial assistance, financially मेरी हेल्प करने के लिए, मदद करने के लिए शुक्रिया। Next, when someone helps you with your career, मान लो आपके करियर में, आपके जॉब में कोई आपकी मदद करता है, उसके लिए यूज करो इस फ्रेज का, thanks for your help with my career, career में मेरे हेल्प के लिए शुक्रिया। Next, after someone helps you with household chores, घर के कामों में मान लो आपकी कोई मदद करता है, तो इस फ्रेज का यूज करो, thank you for your help with household chores, घर के कामों में मेरी मदद करने के लिए शुक्रिया। Next, when someone helps you to plan an event, मान लो आप कोई इवेंट प्लान कर रहे हो और उसमें लोग आपकी मदद करते हैं, उसमें thank you कहने के लिए इस फ्रेज का यूज करो, thank you for planning the event with me, इस इवेंट को प्लान करने के लिए मेरे साथ thank you. Next, job application में मान लो आपकी कोई मदद करता है, after someone helps you with a job application, use करो इस फ्रेज का, thanks for your help with the job application, job application में हेल्प के लिए शुक्रिया। And lastly, when someone helps you with child care, बच्चों की देखभाल करने में अगर आपकी कोई हेल्प करता है तो यूज करो इस फ्रेज का, thank you for your help with child care, बच्चों की देखभाल करने में हेल्प करने के लिए शुक्रिया। आप मुझे कमेंट्स में बताओ कि आपको thank you कहने का सबसे बेस्ट तरीका कौन सा लगा।
कैसा लगा ये लेसन? इस मजेदार लेसन की तरह मेरा फुल Spoken English Course भी बहुत अलग है, बहुत खास है, जिसमें मैंने बिगिनर लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक स्टेप बाय स्टेप इंग्लिश सिखाई है और बोलने की प्रैक्टिस करवाई है। इसमें आपको 60 से ज्यादा वीडियो लेसन्स मिलेंगे, लाइव क्लासेस की ऑप्शन भी है, नोट्स मिलेंगे, क्विजेस मिलेंगे, प्रैक्टिस ग्रुप होगा जहां स्टूडेंट्स ऑडियो और टेक्स्ट मैसेजेस में प्रैक्टिस करते हैं ताकि आपका फ्लुएंट होने का सपना सच हो सके। आपके प्यार से मुझे इंडिया का most trusted online English coach का अवार्ड मिला है और इसी प्यार के लिए कह रहा हूं कि ये कोर्स जरूर ट्राई करो, आपकी लाइफ चेंज कर देगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर आप Awal English dot com पर भी जा सकते हैं। अगर होना है सफल तो फॉलो अव्वल।